जी अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my another video. Ji hope आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। जी मैं हूँ Fatima Zohair एक और नई वीडियो के साथ। आज मैं लेके आई हूँ, बल्कि मैं आज रिव्यू करने आई हूँ, बहुत बम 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 किस्म का रिव्यू करने आई हूँ। जी मैंने एक बेस ट्राई की जो कि पाकिस्तानी ब्रांड है और हाई एंड ब्रांड्स के अगर आप उसको कंपैरिजन करें तो वो बहुत अच्छी है, लिटरली बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट है। मैं आपको शेयर करती हूँ कि मैं कौन सा प्रोडक्ट कह रही हूँ। मैं मिस रोज़ की बात कर रही हूँ जी। मिस रोज़ की बात मैं कहती हूँ, इतना सस्ता ब्रांड, इतना अच्छा ब्रांड, इतना long lasting, glowy, high skin type का उनका ब्रांड है। इतनी फाउंडेशंस, इतनी बेसेस, बीबी क्रीम्स, हर चीज़ जी, glitters, eye shadows, lipsticks, lip glosses, mascaras, eyeliners, हर चीज़ जी, मेकअप फिक्सर, हर चीज़ आपको उनकी मिल जाएगी। आज मैं बात करती हूँ अपना एक्सपीरियंस जो मैंने यूज़ किया है। मैंने जी इनकी ये वाली बेस यूज़ की है, ठीक है, जो कि मुझे बहुत पसंद आई है। लिटरली मैंने एक दफ़ा नहीं, दो दफ़ा नहीं, मैंने काफ़ी दफ़ा यूज़ करके इसका रिव्यू कर रही हूँ, क्योंकि जी अगर मैं आपको कोई चीज़ बता दूँ, आप वो ख़रीदें, मेरी वजह से आप उसको ट्राई करें और आपको वो रिज़ल्ट ना मिले तो जी ये गलत बात हो जाती है। फिर जी ये कंसीलर, ये कंसीलर तो मैंने दूसरी दफ़ा ख़रीदा है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मैंने इनको गर्मियों में इसको यूज़ किया था और गर्मियों में ये इतना अच्छा लगता है, मतलब नो कंसीलर लगता है। आप लगा लो, भर भर के भी लगा लो, आपको कवरेज भी देता है और आपकी स्किन में इतना अच्छा ऑब्जर्व हो जाता है कि नज़र ही नहीं आता कि आपने कंसीलर लगाया हुआ है। अदरवाइज कंसीलर्स इतने थिक होते हैं कि वो आंखों के नीचे अच्छा खासा एक केक बना देते हैं। फिर जो उसके बाद इनकी एक ये भी मैट फाउंडेशन आती है, ये भी मैट कह लें, लेकिन ये मैट ऐसा सच इतनी होती नहीं है। मतलब इनके प्रोडक्ट्स I swear मुझे तो बहुत पसंद आए हैं। आपको मैं अब इन दोनों के स्वॉचेस आज करके दिखाऊंगी, बल्कि अपने फेस पे अप्लाई करके दिखाऊंगी। इसकी बारी बाद में आएगी, ठीक है, क्योंकि जी अगर मैं आपको ये दिखा दूंगी ना इन दोनों के, तो इसका तो आपको समझ आ ही जाएगा कि वो भी कितना अच्छा है, ठीक है। सो हमने इसको, मैं इसको डायरेक्टली भी लगा लेती हूँ। वैसे अगर आपने इसको डायरेक्टली नहीं लगाना तो आप इसको ब्रश पे लगा सकते हैं, इस इस तरह सारे फेस पे। अब ये एक पंप मैंने पूरा प्रेस नहीं किया, ये थोड़ी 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 निकल रही है जो मैं वो टच टच कर रही हूँ। ये एक पंप सारा मैंने प्रेस नहीं किया, ठीक है, दैट्स इट। आप देख सकते हैं कितनी क्वांटिटी मैंने लगाई है। ऐसा ब्रश लेके इसको मैं सारे फेस पे स्प्रेड कर लूँगी सबसे पहले, ठीक है, बहुत हल्के हाथों से। अब आप इसकी कवरेज देख सकते हैं कि कितनी नाइस, और मुझे अच्छा हाई कवरेज मुझे नहीं पसंद। अगर इसको अगर आप डबल करें तो ये हाई कवरेज भी बन जाती है, पर आप ये देखें स्किन पे ग्लो प्लस इसने अपनी स्किन को वो नहीं किया कि एकदम से कहते हैं ना भाऊ भाऊ वो नहीं बनाया। <laughs> सो मुझे लाइट बेसिस पसंद है जो कि ग्लो भी दें आपकी स्किन में जाके, ऐसे पता ही ना चले कि आपने बेस लगाया हुआ है। सो इस तरह का होना चाहिए, ठीक है। अच्छे लाइट हाथों से आपने इसको अपनी स्किन के अंदर, और देखिए कंसीलर की भी एज सच ज़रूरत नहीं पड़ रही, सी इतना अच्छा इसका रिजल्ट है। पर जो हमारे ब्रश पे वो हमने आईज़ के ऊपर भी कर देना है। मैं आपको बेटर रिजल्ट दिखाने के लिए दिखा कर रही हूँ आंखों के ऊपर भी कि मैंने एक्स्ट्रा कुछ नहीं लगाया, ठीक है। और अच्छा, फाउंडेशन को ना हमेशा ब्रश से मैं इसलिए करती हूँ मोस्ट ऑफ द टाइम क्योंकि आपकी स्किन पे ना पैचेस नहीं पड़ते। अगर आप डायरेक्ट ब्लेंडर से करेंगे ना तो आपकी स्किन पे नीचे लास्ट सरफेस पे ना पैचेस पड़ जाएंगे डॉट डॉट से, इस इस तरह जब आप करते हैं तो वो अगर आप इस तरह इसको एक दफ़ा सारा स्प्रेड कर दें उसके बाद ब्लेंड करें तो आपकी स्किन पे बिल्कुल नज़र नहीं आएगा कि आपने कुछ लगाया हुआ है। ये देखिए, देखिए लग ही नहीं रहा कि मैंने फाउंडेशन लगाया है, ठीक है। अगर आप इसी को डबल पंप करेंगे, अभी तो मैंने एक पंप पूरा भी नहीं निकाला, अगर आप इसको दो पंप लगाएं तो ये अच्छा खासा कवरेज देता है, पर मुझे इतनी ही कवरेज पसंद है, इससे ज़्यादा मैं नहीं लगाती। बहुत मतलब इतनी अच्छी प्राइजेस में आपको इतना अच्छा प्रोडक्ट मिल जाए बेस्ट है, ताकि आप बार बार यूज़ करने से घबराओ भी नहीं, आप खुल के एक चीज़ को यूज़ तो कर सको ना। अदरवाइज आप हाई एंड ब्रांड्स ले लेते हैं और फिर आप उनको आहिस्ता आहिस्ता यूज़ करते हैं कि वो ख़त्म ना हो जाए, क्योंकि रिस्टोर करना पड़ेगा। और सेकेंडली मुझे ऐसा लगता है कि हाई एंड ब्रांड्स के भी रिव्यूज़ होते हैं, ज़रूरी नहीं है आपने अरमानी की ले ली है, आपने मैक की ले ली है, किसी भी ब्रांड की आपने फाउंडेशन ली है वो अच्छी ही होगी। मेन होती है आपकी स्किन पे वो कैसे रिएक्ट कर रही है। सो मेन बात तो ये होती है। सो हाई एंड ब्रांड्स के भी रिव्यूज़ होते हैं, और ये तो फिर मतलब वही बात है कि सस्ते प्रोडक्ट्स के रिव्यूज़ तो होते ही होते हैं, हाई एंड के भी ब्रांड्स के रिव्यूज़ होते हैं। सो हर चीज़ महंगी हो अच्छी हो वो बात नहीं होती है, ये सारी बात आपको यूज़ करके पता चलता है कि ओ अच्छा ये कैसी लग रही है। अच्छा इस बेस को मैंने धूप में जाके भी देखा है, धूप में भी बहुत फ्लॉलेस लगती है, मतलब नज़र ही नहीं ना आती। मुझे तो वो शौक है कि मैं मेकअप भी करूँ नज़र भी ना आए, मेरा वो वाला शौक है जी। मतलब स्किन इतनी प्यारी लगनी चाहिए आपकी, स्किन अच्छी होगी ना, आपने हल्का सा ब्लश ऑन भी लगाया होगा आप प्यारे लगोगे। अगर आपकी स्किन डब खड़बी है और अजीबो गरीब है तो फिर अब ऊपर मेकअप इतना ज़्यादा आप कर लो फिर और बुरी लगती है। सो बेहतर ये कि आपकी फाउंडेशन इतनी अच्छी हो कि वो आपको लगे आपकी नेचुरल स्किन बहुत अच्छी है, ठीक है। उसके बाद हम concealer लेते हैं, थोड़ा इसे लूँगी मैं और लगा लेंगे, ठीक है।
ओहो, फिर दूसरी आंख पे। और सबसे मज़े की बात ये है कि इसको अगर मैं कंसीलर को हल्का हल्का लगा लूँ ना तो मुझे फाउंडेशन की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। मतलब अगर मैं आइज़ करूँ, इस तरह करूँ, इधर लगा लूँ और इधर लगा लूँ, बस। अगर मैं फाउंडेशन नहीं लगाऊंगी तो मैं यहाँ यहाँ कंसीलर लगाऊंगी और मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी कि मैंने भी, मुझे कोई फील आ रही है या मुझे। अब आप देख सकते हैं स्किन कितनी क्लियर हो गई है, सी। और ये विद द टाइम और फ्लॉलेस होती जाएगी और ग्लो आएगा। सबसे मज़े की बात इसकी ये है। आईज के ऊपर हल्का सा लगा के तो ब्लेंड करते हैं। सी, मतलब बहुत अच्छा इसका ना, आपने बहुत हल्के हाथों से इसको ब्लेंड करना है। अगर आपने डायरेक्टली स्पंज से करना है आप उससे भी कर लें। मैंने आपको बताया मुझे जब थोड़ा सा होता है कि मेकअप ब्लेंड हो उसके बाद मैं ब्लेंडर से ब्लेंड करूँ, थोड़ा सा स्प्रेड, ठीक है। अच्छा, ये वो भी नहीं है कि जी आपने कंसीलर लगाया है, नार्स के जिस तरह होते हैं तो एकदम से जी वो चिपक ही गया, अब वो उसको फटाफट ब्लेंड करोगे तो ठीक है, अदरवाइज वो इतना सख्त केक बन जाएगा कि आपको उसको ब्लेंड ही नहीं करना पड़ेगा, बाद में इतना मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद ब्लेंडर ले लेना है और ब्लेंडर को थोड़ा सा रोज़ वाटर करके, ठीक है, इस तरह इस तरह कर लेना है। और उसके बाद हमने आईज के नीचे इसको ब्लेंड कर लेना है। ये देखिए, हम दूसरी आंख को ब्लेंड कर लेते हैं। आप देखें ब्लेंड करने की ज़रूरत ही नहीं है, वो ब्रश से ही। इसका मज़े की बात यह है कि स्किन में खुद ही ऑब्जॉर्ब हो जाता है, ठीक है। दैट्स इट। चलिए जी, ये देखिए मैंने हल्का सा ब्लश ऑन लगाया, मस्कारा लगाया और लाइट सी लिपस्टिक लगाई है, दैट्स इट, ठीक है। और आप डू ट्राई करें और इसको मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको कैसी लगी, मुझे तो बहुत पसंद आई है। ओके जी, अपना ख्याल रखिएगा, मिलेंगे, मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।